हेलो बच्चों, नमस्कार। आज की जो अपने C programming Practical सीरीज में जो क्लास है BSc BA part second mathematics student के लिए एक्सपेरिमेंट नंबर 7 है ना, इम्पोर्टेंट टॉपिक है। फिर प्रोग्राम का अपना टाइटल है write a C program to finding number of prime primes less than N comma N belongs to Z. मतलब अपन है ना Prime Number की, Prime Number की पूरी सीरीज प्रिंट करेंगे जो किसी पर्टिकुलर नंबर से कम हो, है ना। कि जैसे अपन कहते हैं ना कि 200 से 200 से नीचे बिलो सभी Prime Number को डिस्प्ले कर दो, तो अपना एक टारगेट वैल्यू होगी, उस टारगेट वैल्यू से जितने भी लेस Prime Number है उन सबको अपन को डिस्प्ले करना है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं 50 कर दूं एन की वैल्यू, तो आपका जो Prime Number होगा वो मतलब 50 से बिलो होने चाहिए, 50 से ग्रेटर नहीं होनी चाहिए। तो 50 को भी अपन ना इंक्लूड नहीं करेंगे। तो 50 से बिलो या लेस देन जितने भी Prime Number है सभी को डिस्प्ले करो, स्टार्टिंग फ्रॉम 2 से, 2 से शुरू करते हुए जो जो Prime Number आएंगे अपन उनको डिस्प्ले करें। तो अब ये कैसे कर पाएंगे, है ना, इसका क्या लॉजिक बनेगा। तो इससे पहले अपन ने जो प्रीवियस जो एक्सपेरिमेंट देखा था वो Prime Number चेकिंग का एक्सपेरिमेंट था। तो Prime Number को अपन चेक कैसे करें, तो अपन ने इसका पूरा लॉजिक उसमें देख चुके अपन। तो अब अपन यहाँ पे जो अपन करेंगे तो अपन क्या करेंगे, Prime Number को चेक करने का एक प्रोग्राम बनाएंगे, अलग से सेपरेट फंक्शंस बनाएंगे। फिर अपन क्या करेंगे, इंडिविजुअल अपना नंबर आता जाएगा, फंक्शंस को सबमिट करेंगे, फिर फंक्शंस चेक करेगा। अब चेक करके अपने पास दो तरह के इंडिकेशंस भेजेगा, 0 और 1। अगर फंक्शंस ने अपन को 0 रिटर्न करके दे दिया तो फिर अपन कह देंगे कि वो Prime Number होगा, और फंक्शंस ने, फंक्शंस में डेटा को पास किया और फंक्शंस ने अपन को 1 करके दे दिया, तो 1 करके दे दिया तो अपन समझ लेंगे कि ये Prime Number नहीं है। तो अपन Prime Number नहीं है तो उसको प्रिंट में प्रिंट नहीं करवाएंगे। तो ये पूरा प्रोसेस कैसे चले, तो एक बार इस पे एक्सपेरिमेंट को अपन समझने की कोशिश करते हैं। तो अपन देखें, सबसे पहले तो अपन Prime Number का कंसेप्ट समझ लो कि Prime Number अपन किसको बोलेंगे। फिलहाल अपन प्रीवियस इस प्रीवियस एक्सपेरिमेंट में इसका पूरा डिस्क्रिप्शन सब देख चुके, फिर भी एक बार दोबारा है ना थोड़ा सा रिवाइज कर ले अपन। तो Prime Number क्या है, तो Prime Number की सिंपल सा अगर हिंदी में बोले अपन तो अभाज्य संख्या हो जाती है, यानी कि ऐसा नंबर जो किसी से भी डिवाइड नहीं हो, वन और इटसेल्फ, यानी कि वन और इटसेल्फ से ही डिवाइड हो, वो आपका Prime Number कहलाता है। तो आप देखिए prime number, prime numbers are whole numbers greater than 1। Whole numbers होता है 0 1 2 3 4 5 6 एंड सो ऑन, तो ग्रेटर देन 1 से ग्रेटर होगा। That have only 2 factors, 1 and the number itself, Prime number के ओनली टू फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन होगा, एक इटसेल्फ नंबर खुद होगा। फैक्टर्स में से जो उसको डिवाइड कर दे गिवन नंबर को, तो Prime Number के ओनली टू फैक्टर्स होंगे, वन और इटसेल्फ, किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा। अगर वन और इटसेल्फ को छोड़ दे किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता है तो कंफर्म कर दो कि वो Prime Number है। तो prime numbers are divisible, divisible only by the number one और इटसेल्फ, वन और इटसेल्फ से ही डिवाइड होगा। जैसे एग्जांपल है two, three, five, seven and eleven are the first few prime numbers. ऐसे इलेवन के बाद में अगर देखें थर्टीन है ना, थर्टी वन है, थर्टी सेवन है, ऐसे फोर्टी सेवन है, इस तरह से अपने और भी Prime Number हो सकते हैं। तो अपन को जो Prime Number फाइंड आउट करना है, तो Prime Number फाइंड आउट करना है एक पर्टिकुलर नंबर से बिलो, जितने भी Prime Number है बिगिनिंग से, वो अपना एक टारगेट है। तो अपना जो क्वेश्चंस दे रखा है, तो क्वेश्चंस में अपन देखें तो क्वेश्चंस में है ना ये एन बिलोंग्स टू जेड, कि जो भी नंबर होगा वो लेस देन एन होना चाहिए और एन बिलोंग्स टू जेड, मतलब एन है ना जेड को बिलोंग करना चाहिए। अब जेड क्या है, तो जेड होल नंबर है, जेड अपन होल नंबर कह सकते हैं, है ना। जेड होल नंबर क्या है, अपन इंटीजर, इंटीजर बोल सकते हैं जेड को। तो जेड के बारे में थोड़ा सा अपन देख लें कि जेड क्या है। तो the letter Z is the symbol used to represent integers. अब इंटीजर्स में क्या होगा, माइनस जीरो और positive, negative zero and positive, ये पूरे इंटीजर्स में इंक्लूडेड होते हैं अपन, ये, तो उसको अपन जेड से डिनोट कर देते हैं। होल नंबर होता है zero one two three four and so on, तो उसको अपन, अ, डब्लू उससे रेफर कर देते हैं डब्लू से। और अगर अगर अपन पास वन टू थ्री फोर काउंटिंग हो तो उनको नेचुरल नंबर एन से डिनोट कर देते हैं अपन। तो जेड मीन्स होता है नेचुरल इंटीजर नंबर का पूरा सेट कर दो। तो an integer number can be zero, positive number to infinity, है ना। जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और, अ, नेगेटिव भी हो सकता है, और a negative number to negative infinity. तो जीरो मतलब नेगेटिव, जीरो और पॉजिटिव, ये आपका जेड में आता है। तो अपन को जो Prime Number अपन यूज करेंगे वो ग्रेटर देन वन से होगा, पॉजिटिव इंटीजर होगा मतलब ये। तो Prime Number के बारे में और भी कुछ इन्फॉर्मेशन आप याद रखना चाहिए, आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत अच्छा टॉपिक है। तो one is neither a prime number और ए कंपोजिट नंबर, मतलब वन को अपन है ना Prime Number भी नहीं कहेंगे और कंपोजिट नंबर में भी नहीं आता वन। तो one is neither a prime number nor a composite number, दोनों ही नहीं होता वन। फिर the only even prime number is two. अगर कोई पूछे कि इवन Prime Number में कौन सा नंबर होता है तो ओनली टू ही होगा even prime number. Even prime number फिर इसके बाद कोई भी नहीं होगा। तो एक ये भी है आपका फैक्ट है। फिर एक देखिए अपन तीसरा point, no prime number greater than five.
No prime number greater than five and with the five eight unit place. अगर फाइव नंबर से कोई भी प्राइम नंबर ग्रेटर होगा तो उसके अंत में ये फाइव नहीं आएगा। जो यूनिट प्लेस का डिजिट होगा कभी भी फाइव नहीं आएगा। कब नहीं आएगा? जब फाइव से वो ग्रेटर होगा। तो ये प्राइम नंबर के बारे में कुछ फैक्ट है, तो ये भी आपको लर्न होना चाहिए। तो प्राइम नंबर है ना वन और इटसेल्फ से ही डिवाइड होता है, तो वो जेड को बिलोंग करे तो अपन को ये जो प्रोग्राम का टाइटल है तो अपन अप लेस देन एन है ना, एन बिलोंग्स टू जेड, यानी एक पर्टिकुलर टर्म्स लेके चलेंगे और सभी प्राइम नंबर को डिस्प्ले करेंगे जो टर्म से है ना, अपर टर्म से है ना बिलो हो, जो भी अपन ने लास्ट टर्म्स ले रखी है। अब इसका आगे का प्रोसेस देखें अपन। अब इस प्रोसेस को अपन को करना है कि कैसे अपन इसको एग्जीक्यूट कर पाएंगे, तो अपने पास कई सारे डेटा पार्ट यूज होगा इसको, तो सेपरेट नंबर होल्ड करके चलेगा मेमोरी में। तो क्या-क्या डेटा पार्ट यूज होगा तो वो अपन देखें। तो एक तो अपना रिक्वायर्ड वेरिएबल्स क्या होगा, वेरिएबल्स क्या है, डेटा वैल्यू को होल्ड करता है, जो डेटा वैल्यू को होल्ड करेगा वो वेरिएबल्स है। तो वेरिएबल्स क्या है, data names which stored data value है ना इनटू मेमोरी, या मेमोरी रेफरेंस नेम कह दो या लोकेशंस नेम कह दो, जहाँ पे डेटा वैल्यू स्टोर करेंगे। वेरिएबल्स की वैल्यू चेंज हो सकती है, variables value may be change during executions, different different value अलग अलग स्टेप्स में अलग अलग वैल्यू वो ले सकता है। एग्जीक्यूशंस के दौरान अपन बदल सकते हैं वेरिएबल्स की वैल्यू को। तो अपना एक तो टी आएगा, एक वेरिएबल में टी लेके चलूँगा, तो टी का मतलब होता है इंटीजर नंबर होगा, होल्ड द अपर लिमिट, कि आपको लास्ट लिमिट से बिलो कितने नंबर चाहिए, जैसे 200 से बिलो, 500 से बिलो है ना। तो अपन को एक टारगेट वैल्यू लेनी पड़ेगी, तो टारगेट वैल्यू मैं टी से लेके चलूँगा कि आपको कितने प्राइम नंबर किस वैल्यू से कि, मतलब किस वैल्यू तक, किस वैल्यू से लेस और लेस तक वह ना प्राइम नंबर चाहिए। तो अपन को टी एक टारगेट वैल्यू होगी, उससे बिलो सभी प्राइम नंबर को इनपुट में अपन को डिस्प्ले में चाहिए। तो एन क्या करेगा, एन नंबर जनरेट करेगा कि अपन चाहते हैं ना कि प्राइम नंबर वन भी नहीं होता, जीरो भी नहीं होता, तो प्राइम नंबर की स्टार्टिंग करेंगे अपन टू, टू से रेगुलर अपन है ना टी माइनस वन तक संख्या रेगुलर जनरेट करेंगे। जैसे मैंने बोल दिया टी की वैल्यू हंड्रेड है, तो इसका ये मतलब हुआ कि हंड्रेड से बिलो सभी प्राइम नंबर को प्रिंट कर दो। तो अपने पास है ना टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, ऐसे करते नाइन्टी नाइन तक अपन वैल्यू लेके आएंगे। फिर अपन क्या करेंगे, इंडिविजुअल नंबर को एक फंक्शंस में पास कर देंगे।
फंक्शंस क्या होगा, एक मशीनरी के जैसे मान लो कि नंबर आया मशीन में डालो, या तो वो जीरो दिखाएगा या वन दिखाएगा। तो अगर जीरो दिखाता है तो अपन कह देंगे कि ये Prime Number है, और मशीन में नंबर को डाला अगर वो वन दिखाता है तो अपन कह देंगे कि ये Prime Number नहीं है। तो अपन मशीन किसको समझ लेंगे यहाँ पे, फंक्शंस को। तो फंक्शंस क्या होगा, एक डेटा लेगा फंक्शंस, रिसीव करेगा और कैलकुलेशंस करके अपन को रिजल्ट्स दे देगा। तो फंक्शंस क्या हो गया यहाँ पे, एक प्रोग्राम का इंडिपेंडेंट पोर्शन है, ब्लॉक है, एक स्पेसिफिक टास्क को एग्जीक्यूट करेगा। तो अपन यहाँ फंक्शंस को सेपरेट एक कोड करके अलग से टाइटल देंगे, फिर उस फंक्शंस को मेन प्रोग्राम्स में लिंक मतलब यूज करेंगे और उसका पूरा डेफिनेशन पार्ट अपन फंक्शंस को आउटसाइड लिखेंगे मेन के। तो फंक्शंस में जिसको टेस्टिंग करेंगे नंबर को कि प्राइम है नहीं है, फंक्शंस को सबमिट करेंगे तो सबमिट करेंगे तो फंक्शंस की कॉलिंग होगी, कॉलिंग में डेटा फंक्शंस में जाएगा, फिर पूरी कैलकुलेशंस होके वापस फंक्शंस में है ना रिटर्न होके अपना मेन यूनिट में आ जाएगा। तो इस तरह का अपन है ना प्रोग्राम जनरेट करेंगे ये। तो एन क्या करेगा, एक पूरा रेगुलर नंबर यूज कर ये सप्लाई देगा अपन को, टू से स्टार्ट करता हुआ टी माइनस वन तक। आई क्या करेगा कि आई काउंटिंग जनरेट करेगा, किसके लिए, डिवीजन करने के लिए। अब Prime Number का डिवीजन का क्या रूल होगा कि कोई भी नंबर होगा उसका स्क्वायर रूट कैलकुलेट कर लो, टू से स्क्वायर रूट तक डिवीजन का प्रोसेस यूज करेंगे। अगर टू से स्क्वायर रूट तक डिवीजन हो गया तो वो Prime Number नहीं होगा, और अगर टू से डिवीजन टू से स्क्वायर रूट तक डिवाइड नहीं होगा तो वो Prime Number होगा। तो होगा वो नहीं होगा तो ये फंक्शंस डिसाइड करेगा अपन को। तो फ्लैग क्या होगा कि Prime Number होगा या नहीं होगा, तो ये दो इंडिकेशन यहाँ स्टोर करके चलेगा, या तो जीरो होगा या वन होगा। फंक्शंस क्या होता है कि या तो जीरो रिजल्ट अपन को रिटर्न करेगा या वन वन रिजल्ट रिटर्न करेगा। तो इस रिजल्ट को अपन कहाँ रखेंगे, फ्लैग में, फिर फ्लैग के बेस पे अपन डिसीजन लेंगे। तो फंक्शंस क्या हुआ कि जब डेटा फंक्शंस में पास करेंगे तो एक सिंगल वैल्यू रिटर्न करके फ्लैग में डालेगा, फ्लैग से अपन डिसीजन ले लेंगे। और एस क्या करेगा कि ये स्क्वायर रूट कैलकुलेट करेगा और इंटीजर पोर्शन एस में होल्ड कर देगा। फॉर एग्जांपल एन में जैसे मान लो फोर आया तो फोर का स्क्वायर रूट टू होगा और टू का ये है ना टू एस में साइड कर देगा। सपोज अपने पास टेन आया तो थ्री पॉइंट समथिंग उसका स्क्वायर रूट होगा, तो ओनली इंटीजर पार्ट को ये एस में रखेगा। तो अपने पास है ना पूरे प्रोसेस को करने के लिए इतने वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट होगी। अब इन वेरिएबल्स में डेटा अपन यूज करेंगे तो सभी वेरिएबल्स इंटीजर कैटेगरी के होंगे। अब तुम कहोगे ये कैसे पॉसिबल होगा कि इंटीजर कैसे पता करे, पर कैसे डिसाइड करे कि ये इंटीजर ही होगा।
तो अपन है ना वेरिएबल्स का डिक्लेरेशन पार्ट देखें कि अपन वेरिएबल्स को है ना कैसे मतलब डिफाइन करेंगे ना, डिक्लेयर करेंगे मेमोरी में। तो अपने पास इस प्रोग्राम को जब अपन प्रोसेस करेंगे तो अपने पास है ना ये दो अलग-अलग सेपरेट मतलब पार्ट होंगे प्रोग्राम के। तो एक तो मेन यूनिट अलग होगी और फंक्शंस की यूनिट अलग होगी। तो अपन मेन फंक्शंस में एक तो एन लेके चलेंगे, एन मीन्स ये आपका नंबर जनरेट करने का प्रोसेस रखेगा टू से, और एक अपन टी लेके चलेंगे तो टी क्या करेगा, ये अपर लिमिट होगी कि आपको किस लिमिट से बिलो है ना पूरा ये ऑल नंबर चाहिए, और एक फ्लैग होगा और इस फ्लैग में जो रिजल्ट आएगा ये फंक्शन से रिटर्न होके आएगा। एन से वैल्यू जनरेट होगी, फंक्शंस में भेजेंगे, फिर फंक्शन से वन बाय वन है ना डेटा जाएगा, फ्लैग में आता जाएगा, फ्लैग को चेक कर करके प्रिंटिंग करते जाएंगे अपन। और फंक्शंस का जो सेपरेट पोर्शन होगा, फंक्शंस क्या है, एक इंडिपेंडेंट ब्लॉक होगा प्रोग्राम का, जो कोई स्पेसिफिक टास्क करेगा Prime Number को चेक करने की। तो टास्क करेगा तो उसको डेटा चाहिए फंक्शंस को, तो वो डेटा क्या करेगा, जो भी अपन डेटा फंक्शंस में देंगे तो वो एक्स में रिसीव्ड करेगा कि जो भी डेटा आएगा फंक्शंस के अंदर वो एक्स स्टोरेज हो जाएगा उसका। फिर एक्स को लेके अपन अंदर लॉजिक में आ जाएंगे, फिर उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो एस चाहिए, और फिर अपन जब डिवाइड करने की थ्योरी अप्लाई करेंगे तो अपन को टू से लेके स्क्वायर रूट तक डिवाइड करने का कंसेप्ट रखेंगे। डिवाइड होगा कि नहीं होगा तो उसी के अकॉर्डिंग अपन रिटर्न करेंगे। तो अपना ये फंक्शंस बना के अपन है ना इसको दो सेपरेट पार्ट में अपन ब्रेकअप करेंगे पूरे प्रोसेस को। तो मेन यूनिट में अलग रखूँगा और फंक्शंस की यूनिट अलग रखूँगा। तो कोई भी अगर तुमसे पूछे what do you mean by functions, तो फंक्शंस क्या है, एक प्रोग्राम का इंडिपेंडेंट ब्लॉक्स होता है, एक अपने आप में इंडिपेंडेंट सेगमेंट कर दो। तो क्या करेगा, एक स्पेसिफिक टास्क को एग्जीक्यूट करेगा। टास्क कौन डिफाइन करेगा, यूजर करेगा। अब अपन को ये प्रोग्राम का टाइटल क्या है, इस प्रोग्राम का टाइटल Prime Number है। तो Prime Number के अपन जो भी लॉजिक होगा तो इस फंक्शंस के अंदर अपन ए, ए, पूरा डिफाइन कर देंगे। फिर इस फंक्शंस को डिफाइन करके अपन ने मान लो डेफिनेशन दे दी इसकी। फिर इसको क्या होता है कि जब यूज करेंगे तो इसके नाम एक, एक पर्टिकुलर नाम होगा, तो नाम के साथ में कुछ पैरामीटर पास करेंगे और फिर अपन इसको ना यूज करेंगे। और यूज करने से पहले इसका एक, एक जगह और डिस्क्रिप्शन लिखना होगा कि कंपाइलर में इसको पूरा डिस्क्राइब करो। तो कंपाइलर में इसको पूरा डिस्क्राइब करोगे तो वो प्रोटोटाइप डेफिनेशन कहलाएगी। तो अब इसका अगर अगर अपन पूरा कंप्लीट कोड देखें कि ये पूरा प्रोसेस कैसे चल पाएगा, तो इसका एक सोर्स कोड देखते हैं अपन C Language का, कि अपन एक्चुअल में प्रैक्टिकल करेंगे। तो प्रैक्टिकल करेंगे तो अपन को सोर्स कोड से मतलब रखना अपन को कि ये तो बेसिक कंसेप्ट बता दिया, कंसेप्ट बताने के बाद में आप इसकी पूरी कोडिंग लिखो, और कोडिंग होगी आपकी सी, C Language में। तो C Language के पूरे रूल रेगुलेशंस आपको आने चाहिए। अगर मान लो रूल रेगुलेशन ग्रामर नहीं आती, वोकेबुलरी नहीं आती C Language की, तो फिर प्रोग्राम अपन नहीं लिख सकते। तो अपना जो प्रोग्राम का टाइटल है जो C Language में अपन लिखने जा रहे हैं, तो ये अपना है ना सोर्स कोड हो गया C लैंग्वेज का। अब क्या करने जा रहे हैं, to finding number of primes less than N. N एक पर्टिकुलर टारगेट वैल्यू होगी तो उससे below, N belongs to Z है ना, जेड आपका इंटीजर्स हो गया यहाँ पे। तो इंटीजर में से ही Prime Number जनरेट होके प्रिंट होके अपन है ना डिस्प्ले में लगाते जाएंगे। तो सबसे पहले तो ये प्रोग्राम का हेडिंग देना आना चाहिए, स्लैश स्टार और स्टार स्लैश। तो ये हेडिंग अपन क्वेश्चंस को देख के पूरा हेडिंग दे देंगे ये। तो ये आपको याद रखने का पॉइंट हो गया, स्लैश स्टार स्टार स्लैश। फिर अपन को ना ये लाइब्रेरी फाइल से जुड़ना आना चाहिए। अब यहाँ पे क्या दो फाइल तो हर प्रोग्राम में कॉमन होती है, हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर है, S T D I O dot H library header file है। किस फंक्शंस को रन करेगी ये, स्कैनएफ और प्रिंटफ को, input output. S T D I O dot H का पूरा नाम क्या हुआ, standard input output header file. दूसरी फाइल अपनी है ना हैश इंक्लूड, हैश इंक्लूड वही प्री प्रोसेसर कहलाएगा। Conio dot H console input output header file, कौन से फंक्शंस को रन करेगा, स्कैनएफ, क्लियर स्क्रीन और आपका गेट सी एच, इस कंसोल डॉट एच से रन होता है, कोनियो डॉट एच से। और मैथ डॉट एच ये क्यों लगाए, मैथमेटिकल फंक्शंस में यूज करूँगा। कौन सा यूज करोगे, एस क्यू आर टी, इस फंक्शंस को यूज करोगे तो मैथ डॉट एच आएगी। तो मैं एस क्यू आर टी का जो सीधा ही कनेक्शन होता है मैथ डॉट एच से। तो ये तीन लाइब्रेरी अपना ना लिंकिंग पोर्शन कहलाएगा। तीन लाइब्रेरी फाइल को ये लिंक दे रखा है। लिंक देने के लिए हैश इंक्लूड फिक्स है, ये आपको आना चाहिए, ज़रूरी है। फिर अपन क्या करेंगे, एक सेपरेट है ना ये फंक्शंस लिखेंगे कि जैसे होता है ना कि काम करो तो काम करेंगे तो अपन ने एक छोटा सा ब्लॉक अलग से ही लिख के डाल दिया। अब इस ब्लॉक को जब ज़रूरत पड़ेगी तो इसको कॉल कर लेंगे अपन। जैसे होता है ना कि एक मशीनरी है, अब मशीनरी को मान लो अपने काम करने के लिए अपन ने एक मशीन परचेज कर ली, मशीन को परचेज करके अपने पास रख लिया। अब जब अपन को मशीन की याद आएगी तो अपन है ना सीधा उसमें डेटा डालेंगे और रिजल्ट्स लेके अपने कोडिंग में अपन है ना आगे प्रोसेस यूज कर लेंगे अपन। तो अब क्या यूज करने जा रहे हो, तो यूज करने जो जा रहे हो ना, तो यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन दे दो उसका, यहाँ पे पूरा है ना एक्सप्ले यहाँ पे डिफाइन कर दो। अब मैं क्या करूँगा, एक प्राइम फंक्शन यूज करूँगा, ये एक डेटा लेके इंटीजर डेटा लेके काम करेगा है ना, और इंटीजर टाइप का ये रिजल्ट देगा। तो ये फर्स्ट वाला जो मैंने लिखा ना इंटीजर, तो ये रिजल्ट का रिटर्न का टाइप है कि ये फंक्शंस क्या देगा। तो ये Prime Number को जब भी अपन यूज करेंगे तो ये इंटीजर जीरो या वन वैल्यू देगा, और क्या कितना डेटा लेगा, तो ये सिंगल एक इंटीजर डेटा लेगा। कैसे पता चला, इस I N T से। I N T क्या करेगा, ये डेटा टाइप है। तो जब भी इस Prime Number को मैं यूज करूँगा तो एक सिंगल वैल्यू इसमें पास करूँगा, और ये अपना एक कंप्लीट लाइन हो जाती है, तो सेमी कोलन आएगा। तो इस पूरी लाइन को एक नया टाइटल दे दिया कोडिंग के अंदर। तो क्या टाइटल दिया, फंक्शंस प्रोटोटाइप का।
तो फंक्शंस प्रोटोटाइप अगर कोई पूछे अपन से क्या होता है तो ब्रीफ में अपन को आ जाए कि ये अपन को फंक्शंस को यूज करने से पहले उसका पूरा है ना एक्सप्लेनेशंस हो गया। तो एक्सप्लेनेशंस में क्या हो गया, तो अपना एक फंक्शंस का नाम है, फंक्शंस का रिटर्न का टाइप है, फंक्शंस के जो भी पैरामीटर्स है ब्रैकेट में जो मैं यूज करूँगा उस, उसका है ना डेटा टाइप है, पूरी है ना इसकी पूरी पैरामी-, पैरामीटर कितने पैरामीटर है, तो यहाँ पे पूरी लिस्टिंग आ जाएगी। तो लिस्ट ऑफ पैरामीटर और देयर डेटा टाइप, ये ब्रैकेट के अंदर पूरे है ना डेटा पार्ट यूज होता है फंक्शंस का। तो ये आपको पूरा डिस्क्राइब कर, करना आ जाना चाहिए। ये डिफाइन करेंगे तो कंपाइलर फिर इसको समझेगा प्राइम को, फिर प्राइम को समझेगा तो प्राइम कहाँ, कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे अपन इसकी पूरी कोडिंग लिख दी है ना। यहाँ पे इस, इस प्राइम को पहले तो यहाँ रखा, फिर यहाँ इसका है ना डेफिनेशन पार्ट रख दिया आउटसाइड, और फिर इस प्राइम को कहाँ यूज किया हुआ है, यहाँ पे यूज कर लिया कोडिंग के अंदर है ना। यहाँ से लूप से वैल्यू जनरेट करता जाएगा और ये Prime Number को ये कॉल करता जाएगा। तो अपन ने प्रोग्राम लिखेंगे तो अपन ने क्या कर रखा है, देखो मेन कंपलसरी हो गया, वॉइड मेन बिगिन हो गया, ये वेरिएबल का डिक्लेरेशन हो गया फंक्शंस के अंदर। एन क्या करेगा ये अपन बता चुके, टी क्या करेगा ये अपन पढ़ चुके, फ्लैग क्या करेगा ये भी अपन वहाँ पे है ना इससे पहले देख चुके अपन। अब अपन देखें, सबसे पहले मैं एक टी लूँगा। अब टी क्या है, अपर लिमिट है कि किस नंबर से बिलो है ना आप Prime Number डिस्प्ले करना चाहोगे, तो मैंने एक टी ले लिया। फिर ये एक मैसेज प्रिंट कर दिया स्क्रीन पे, all prime number less than percent D करके टी। अब टी का मान लो, मान लो 200 दिया, तो 200 से बिलो सभी Prime Number, एक मैसेज प्रिंट कर देगा ये। और ये बैकस्लैश एन क्या करेगा, लाइन चेंज कर देगा, लाइन चेंज करेगा, फिर ये ऑल ये पूरी का पूरा ऐसे कैसे आ जाएगा, फिर इसको प्रिंट करके फिर अगेन लाइन चेंज कर देगा, तो ये सेपरेट लाइन बन जाएगी। फिर अपन है ना स्टार्ट करेंगे 2 से, स्टार्ट करेंगे 2 से, 2 3 4 5 6 up to T, T minus one तक, या बिलो टी कर दो, तो यहाँ पे बिलो लगा रखा अपन ने एन लेस देन टी, तो ये क्या करेगा, एन की वैल्यू 2 से शुरू करेगा, क्योंकि 1 से क्यों नहीं ली, क्योंकि 1 Prime Number में आता ही नहीं है, 0 भी नहीं आता, तो अपन 2 से ही करेंगे स्टार्टिंग। 2 से रेगुलर, टी से बिलो एक कम, T less than N less than T, और एन प्लस प्लस एक से बढ़ता जाएगा। तो ये काम क्या होगा, ऑटोमेटिकली चलता रहेगा अपना। ये वन बाय वन एक नंबर आएगा, अंदर आएगा है ना, फिर ये पूरा प्रोसेस करके भी दूसरा नंबर आएगा, फिर ये फंक्शंस में जाएगा, फिर पूरा ये चेक करेगा, प्रिंट कर देगा, और फिर इस तरह से चलता रहेगा। जब एन का मान टी के इक्वल हो जाएगा या ग्रेटर हो जाएगा तो ये अपने आप स्टॉप कर देगा इस लूप को। ये बिगिन है, ये क्लोज है। अब अपने क्या, क्या किया इसने, 2 यहाँ अपन ने सबसे पहले एन को 2 लेके चला, अब टू को है ना ये सीधा यहाँ से क्या है, ये प्राइम है, तो ये प्राइम क्या है, कॉलिंग हो गई। तो कॉलिंग में क्या करेगा, ये एग्जीक्यूशंस में आएगा ये वाला कोड, तो क्या करेगा, एन को यहाँ से भेजेगा और इस एक्स में डाल देगा। अब टू लेके आया यहाँ पे एन, तो एक्स में टू बन गया, टू का square root one point something हो जाएगा। तो ये ना ये लूप ही नहीं चलेगा, तो ये लूप नहीं चलेगा तो ये रिटर्न जीरो लेके इधर आ जाएगा वापस। तो ये कहेगा कि फ्लैग में जीरो हो गया क्या, तो यस, तो ये टू को प्रिंट कर देगा। टू को प्रिंट करके फिर क्या करेगा, वापस ये है ना एन का मान प्लस प्लस करेगा। प्लस प्लस का क्या मतलब हुआ, टू से डायरेक्ट फिर तीन बनेगा एन, है ना, रीअसाइन हो जाएगा एन, एन का मान तीन हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। फिर थ्री को लेके कंडीशन चेक करेगा, फिर ये अंदर आ जाएगा, अंदर आके फिर ये प्राइम थ्री, तो यहाँ से एन की वैल्यू है ना यहाँ पास करेगा, थ्री दे देगा, यहाँ पे थ्री देगा तो वन पॉइंट समथिंग इसका स्क्वायर रूट आएगा तो वन ही आएगा। तो वन में भी ये है ना ये प्रोसेस नहीं चलेगा, ये रिटर्न जीरो ही लेके आएगा वापस। तो थ्री को प्रिंट कर देगा, प्रिंट करके अभी ये बाहर नहीं आने वाला, ये प्रोसेस चलता रहेगा। ऐसे करते करते ये एन माइनस टी ए मतलब एन की वैल्यू जो होगी ना टी से बिलो, लास्ट मान लो नाइन्टी लिया तो एटी नाइन तक चलेगा। फिर ये है ना मान लो ट्वेंटी फाइव लेके आए अपन यहाँ से, अब ट्वेंटी फाइव लेके आए तो एक्स का मान ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव आ जाएगा, है ना, तो एस में फाइव आ गया। फिर टू से डिवाइड करेगा नहीं हो रहा, फिर थ्री से करेगा नहीं हो रहा, फोर से करेगा नहीं हो रहा, और फिर ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा। ये एक्स में जैसे ट्वेंटी फाइव आया तो फाइव से डिवाइड हो गया, आई का मान जैसे फाइव हो गया, तो डिवाइड होते ही है ना वन कर देगा, तो वन को फिर ये प्रिंट में नहीं करेगा फाइव, ये ट्वेंटी फाइव को, तो जो डिवाइड हो जाएगा यहाँ पता चल जाएगा कि डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा। तो डिवाइड होने का अपन दे दिया X percentage I, X percentage I है ना, ये हो गया जीरो इक्वल इक्वल जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा तो डिवाइड हो गया, और डिवाइड हो जाएगा तो ये यहाँ पे यहाँ पे वन, वन रिटर्न करेगा, तो वन रिटर्न करेगा तो ये कंडीशन फेल हो जाएगी, प्रिंटिंग में नहीं लेगा। तो जो सिंपल सी थ्योरी होगी, जो डिवाइड होगा वो प्रिंट में नहीं लगाएगा, और जो डिवाइड नहीं होगा ये पूरा प्रोसेस चल जाएगा, उसको ये प्रिंट में लगा देगा। तो ये अपन ने ये पूरा कंप्लीट प्रोग्राम यहाँ से चलेगा, ये लूप आएगा, लूप के अंदर ही प्राइम नंबर को कॉल करेंगे तो यहाँ से वन बाई वन ये डेटा इसमें भेजेगा और ये जीरो वन कैलकुलेशन करके पूरा इधर भे-, भेजता जाएगा और यह प्रिंटिंग चलती रहेगी। जो प्राइम नंबर होगा उसी को प्रिंट करेगा। अब होने की कंडीशन जीरो है, नहीं होने की कंडीशन वन है, तो ये फिर जब कंप्लीट हो जाएगा ये लूप फिर गेट से पोस्ट कर देगा, पोस्ट करके फाइनल क्लोज कर देगा। तो अपन को पहले ये पूरा कोड यहाँ से लिखेंगे स्लैश स्टार से, फिर ये वाला पूरी रेगुलर चलेगा, फिर उसके जस्ट नीचे ये क्लोज हो जाएगा मेन का, उसके जस्ट नीचे फिर ये फंक्शंस को लिखेंगे अपन।
पूरे जो कोडिंग होगी वो स्मॉल लेटर में लिखी जाएगी। फिर अपन अगर इसको रन करके देखेंगे तो रन करके देखेंगे तो इसका रिजल्ट इस तरह से, इसका रिजल्ट ये नहीं आएगा ना। इसका रिजल्ट फिर अपन देखते हैं रन करके कि किस तरह से इसका आउटपुट आएगा। तो इसका जो आउटपुट आएगा ना, अपन मान लो मैं हंड्रेड दे दूंगा तो हंड्रेड से बिलो सभी Prime Number आ जाएंगे। तो अपन इस कोड को प्रैक्टिकली रन करके अपन देखते हैं। तो अब रन कैसे करें, तो देखो अब आप कि अपन ने कोड देख लिया कैसे बन जाएगा, है ना। अब रन करके अपन देखना चाह रहे हैं तो कंपाइलर को ओपन कर लो, है ना। फाइल में आ जाओ, एकदम न्यू फाइल ले लो, तो ये ब्लैंक फाइल आ गई। इस पूरी स्क्रीन करना चाहो एफ फाइव है फंक्शंस की, फुल स्क्रीन हो जाएगी। तो अभी इसका कोई भी नाम नहीं दिया हुआ, तो ये नो नेम है। अभी प्रोग्राम जब खोलते हैं फर्स्ट टाइम तो नो नेम है। अगर लास्ट टाइम अपन ने कोई प्रोग्राम किया होता तो फिर अपना यहाँ पे है ना लास्ट जो प्रोग्राम अपन यूज करते हैं वो डिस्प्ले में आ जाता है। तो अपना प्रोग्राम का टाइटल क्या है, तो अपन पूरे प्रोग्राम का टाइटल हो जाएगा display all prime number less than है ना एन मान लो, एक पर्टिकुलर टर्म्स हो जाएगा ना, particular terms in less than. तो ये तो अपना हो गया प्रोग्राम का हेडिंग। फिर अपन है ना लाइब्रेरी से जुड़ेंगे तो hash include, in hash include pre processor, कौन सी लाइब्रेरी से जुड़ेंगे, S T D I O dot H, इससे जुड़ेंगे। फिर अपना ये हो जाएगा कोनियो डॉट एच, दूसरी लाइब्रेरी फाइल कॉन आई ओ डॉट एच है ना। फिर तीसरी लाइब्रेरी फाइल तो हैश इंक्लूड, जितनी लाइब्रेरी फाइल होती है सेपरेट अपन हैश इंक्लूड लगाएंगे तो मेस डॉट एच ये हो जाएगा, है ना। फिर अपन क्या लिखेंगे, एक फंक्शंस बनाने जा रहे हैं अपन, तो फंक्शंस बनाने जा रहे हैं तो पहले फंक्शंस क्या बनाओगे तो उसका एक डिस्क्रिप्शन दे दो। तो एक मैं इंटीजर नाम से फंक्शंस बनाऊंगा, प्राइम नाम से है ना मेरा फंक्शंस का नाम देना चाह रहा हूँ। ये एक डेटा लेके काम करेगा, डेटा को मैं एक्स में होल्ड करके चलूँगा। तो ये फंक्शंस है ना प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन बोलते हैं इस लाइन को, ये तुमको याद होनी चाहिए, कई बार डिस्कस कर लेते हैं वाइवा में। फंक्शंस प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप है ना डिक्लेरेशन। फंक्शन प्रोटोटाइप में जो इन्फॉर्मेशन मिलती है ना, फंक्शन की पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाती है अपन को। क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी, फंक्शंस का नाम है, रिटर्न का टाइप है और ये आर्ग्यूमेंट की लिस्ट और उनका टाइप है। तो प्रोटोटाइप में या सेमी कोलन लगाएंगे अपन। जो भी फंक्शन में डेटा आएगा वो ये एक्स रिसीव करेगा, एक्स में डालेंगे डेटा और फिर ये अपन को रिजल्ट्स रिटर्न करके रिजल्ट्स दे देगा। फिर अपन क्या लगाएं यहाँ पे, वॉइड मेन, वॉइड मेन में यूज करूँगा, फिर बिगिन करूँगा, फिर इंटीजर में एक टी ले लिया, एक अपन ने एन ले लिया, और एक अपन ने फ्लैग ले लिया। ये डिस्क्रिप्शन अपन पूरा देख चुके हैं, फ्लैग क्या करेगा, टी क्या करेगा, है ना। तो ये पूरा एक बार उसको ट्यूटोरियल को पूरा देख लो, इससे जो भी अपने डिस्क्राइब किया था पीपीटी बना के। फिर क्लियर स्क्रीन लिखूंगा, C L R S C R, है ना। ये फंक्शन है तो ब्रैकेट आएगा, सेमीकोलन आएगा। फिर मैं ना इनपुट में वैल्यू लूँगा, input enter, enter the upper limit. T को मैं अपर लिमिट मान के चल रहा हूँ यहाँ पे, तो ये अपर लिमिट है, अपर लिमिट है ना। ये क्यों लगाया, ये नीचे की लाइन में शिफ्ट कर दिया मैंने, ये मैसेज आ जाएगा और फिर ये पूरा कंट्रोल है ना नीचे की लाइन में प्रिंट हो जाएगा। टी किसके लिए ले रहा हूँ मैं, अपर लिमिट है कि इस लिमिट से नीचे अपन को सभी Prime Number चाहिए, तो एक डेटा लेना होगा। फिर अपन इसको कैसे एक्सेप्ट करें, तो इसको एक्सेप्ट करने के लिए स्कैनफ हो गया आपके पास। अब किस तरह का डेटा है, इंटीजर है। इंटीजर के लिए फॉर्मेट कैरेक्टर क्या आएगा, डी आएगा। डी लेना अपना लिए ज़रूरी है, नहीं लेंगे तो करेक्टर को आइडेंटिफाई नहीं करेगा, इंटीजर डेटा को आइडेंटिफाई नहीं करेगा। अब वैल्यू किस में लूँगा मैं, वैल्यू लूँगा मैं टी में, तो इससे क्या पता चलेगा, एक टारगेट वैल्यू आ जाएगी। अब अपन क्या करेंगे, इस टारगेट वैल्यू तक पूरे Prime Number डिस्प्ले करेंगे। तो प्रिंटफ लिखूँगा, तो ऑल Prime Number है ना, ऑल Prime Number less than. अब यह एक नंबर लगाना कि किससे लेस देन, तो लेस देन जो भी मैं टी की वैल्यू दूंगा तो वो, वो लिखा हुआ आ जाएगा ये, है ना। अब नंबर कैसे बनाएंगे, तो लूप से बनाऊँ, तो नंबर कहाँ से स्टार्ट करूँगा, एन से, टू से शुरू करूँगा एन को लेके। अब एन को कहाँ कहाँ तक लेके चलूँगा मैं, टी से बिलो, और फिर आगे कैसे बढ़ूँगा, एन प्लस प्लस। तो ये अब मेरा एक लूप बन गया, ये, ये पूरा लूप हो गया। तो इस लूप में मैं क्या करूँ कि यहाँ पे इस एन से नंबर आया टू, एन का मान टू आया, थ्री आया, फोर आया, फाइव आया, है ना, up to less, less than T तक। तो ये जो आएगा इसको फ्लैग, फ्लैग में है ना डिफाइन करो रिजल्ट को। फ्लैग, फ्लैग में कहाँ से रिजल्ट आएगा, प्राइम से। प्राइम क्या है, एक फंक्शंस का नाम है, इसमें क्या भेजेंगे, एन को, तो एन को भेजूंगा। अब ये वहाँ से फंक्शन से रिटर्न होके आएगा। फिर if condition से चेक करेंगे कि फ्लैग में जीरो आया है क्या, जीरो आया है तो या प्रिंट करा देंगे उसको, प्रिंट ऑफ स्पेस देने के इस विद स्पेस के साथ में, तो फाइव डी विड्थ सेट कर दी प्रिंटिंग के लिए। तो मैंने है ना किसको प्रिंट कराऊंगा मैं, एन को, क्योंकि एन ही टेस्टिंग के लिए जाएगा, तो टेस्टिंग में क्या आया, तो ये अपना चलता रहेगा ये वाला प्रोसेस।
और फिर अपन यहाँ पे क्या लिखेंगे, get C H. Get C H क्यों लगाया, रिजल्ट को पॉज करते हुए रखूँगा मैं, और फिर मैं यह फाइनल क्लोज कर दूँगा। तो अभी अपना क्या हुआ, ये एक मेन फंक्शन का पूरा लॉजिक हो गया। अब अपन को यह कैलकुलेशंस बिल्कुल नहीं है Prime Number की, ये एक अपन ने कंट्रोल किया है। क्या कंट्रोल किया है कि एक फंक्शंस बना दो, एक प्रोग्राम का अलग से सेगमेंट सेपरेट ही लिख दो तुम, तो वो सेगमेंट क्या काम करेगा, Prime Number को टेस्ट करने का काम करेगा। तो टेस्ट कैसे करेगा, यहाँ से नंबर जनरेट होते जा रहे हैं, यहाँ से ये रेगुलर नंबर जनरेट करेगा और रेगुलर नंबर जनरेट करके और फिर ये ना प्राइम में भेजता जाएगा, एक एक नंबर यहाँ से बन के जाएगा और फिर ये फ्लैग में लौट के आएगा। तो फ्लैग में क्या लेके आया, तो जीरो लेके आया है तो अपन उसको ना प्रिंट करवा देंगे, और जीरो लेके नहीं आया था तो इसको छोड़ देगा, प्रिंटिंग में नहीं जाएगा उसको। अगर वन लेके कब आएगा, जब डिवाइड हो जाएगा तो वन लेके आएगा, तो डिवाइड अगर हो गया वन से या किसी भी नंबर से तो वन लेके आएगा, तो अपन कह देंगे Prime Number नहीं है। अब अपन को है ना यहाँ पे क्या होता है कि जब ये क्लोज हो जाएगा मेन, या फंक्शंस की डेफिनेशन लिखेंगे तो इसको क्या बोलेंगे, फंक्शंस को फंक्शंस कॉलिंग बोलेंगे इसको, इसको बोलेंगे फंक्शंस कॉलिंग में क्या होता है, एग्जीक्यूशंस होता है। फंक्शंस कॉलिंग, एक आर्ग्यूमेंट एक डेटा इसमें जाएगा और ये एन की वैल्यू जाके फंक्शंस को दे देगा, और इसको बोलते हैं अपन फंक्शंस प्रोटोटाइप। तो प्रोटोटाइप को फिर इसको यूज करेंगे तो कॉलिंग होगी, कॉलिंग में कोई डेटा टाइप का यूज नहीं होता, तो कॉलिंग में रिजल्ट लेके इसमें डालेगा, फिर इससे एक कंडीशन आएगी। अब अपन जो नीचे लिखेंगे वो डेफिनेशन पार्ट होगी फंक्शंस की। यहाँ पे मैं लिखूंगा functions definition part. Functions definition कैसे काम करेगा तो उसका पूरा लॉजिक लिखेंगे अपन, डेफिनेशन हो जाएगा यहाँ पे। तो डेफिनेशन में ये रूल है कि जो ये टाइटल मैंने दिया है वो हेडर यहाँ बन जाएगी, उसकी हेडर लाइन। जो टाइटल मैंने यहाँ दिया है उसकी यह हेडर लाइन बन जाएगी। अगर ये टाइटल आपका कैपिटल है तो यहाँ पे भी कैपिटल ही आ जाएगा। तो मैं ये क्या लिखूँगा, इंटीजर है ना प्राइम, और फिर इंटीजर एक्स, एक्स में वैल्यू रिसीव करेगा, ये भेजेगा एन से वैल्यू भेजेगा और एक्स में रिसीव करेगा। फिर अपन को है ना एक्स से लेके काम करना होगा पूरा। तो एक तो इंटीजर में एक तो आई चाहिए होगा, एक अपन को एस चाहिए होगा। अब क्या करें, इसका सबसे पहले स्क्वायर रूट निकाल लो। स्क्वायर रूट कैसे निकालूँ, एस क्यू आर टी। अब किसका स्क्वायर रूट निकालना अपन को, एक्स का, कि जो भी नंबर आया उसका। फिर क्या करें, अब डिवीजन करने की अपन वो डिवीजन करने के स्टेप्स लिखे। तो डिवीजन कहाँ से शुरू करूँगा मैं, टू से। कहाँ तक डिवीजन चलना चाहिए, एस तक। फिर आगे बढ़ेंगे प्लस प्लस से, आई प्लस प्लस। अब डिवीजन कैसे करेंगे, तो इफ़ लगाऊंगा मैं, तो इफ़ लगाऊंगा। अब किसको डिवीजन करूँगा, एक्स को। एक्स में एन की वैल्यू आई है, किससे डिवीजन करूँगा, किससे डिवीजन करूँगा, आई से। अब डिवीजन करेंगे तो क्या आ जाएगा, मान लो जीरो आ गया, तो जीरो कब आएगा, जब डिवीजन हो जाएगा। तो उस केस में क्या कर दूंगा मैं, रिटर्न कर दूंगा वन को, है ना, यहाँ से अपना प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा। फिर अगर नहीं होता है तो आई का मान ये बढ़ाएगा, फिर ये दूसरी वैल्यू से डिवाइड करेगा, फिर आई का मान बढ़ाएगा, फिर डिवाइड करेगा। तो ऐसे करते करते इस टारगेट तक चलेगा। इक्वल को भी असाइन करेगा ना, इक्वल एस, एस को भी शामिल करेगा डिवीजन में। अब जब डिवीजन नहीं होगा तो वो कंट्रोल है ना इस लूप से बाहर आ जाएगा एकदम। बाहर आके फिर ये ना फाइनली जो रिटर्न करेगा, डिवीजन नहीं होने की कंडीशन है ये, तो ये ना जीरो को रिटर्न कर देगा। तो ये अपना एक कंप्लीट लॉजिक हो जाता है ये। तो अपन ने ये पूरा प्रोग्राम लिख लिया। तो इस प्रोग्राम को देखोगे तो ये प्रोग्राम ना पहले तो हेडिंग पार्ट, फिर लिंकिंग पार्ट, इसको लिंकिंग पोर्शन बोलेंगे, है ना। ये आपका फंक्शंस बनाने जा रहे हैं अपन। अगर मान लो फंक्शंस में मल्टीपल लाइन नहीं हो, अगर एक सिंगल लाइन का एक कोई एक सिंगल लाइन की स्टेप्स हो, तो फंक्शंस अपन हैश डिफाइन से भी कर सकते हैं अपन। कई बार अपन आगे जाके है ना ट्रेपोजेडियल रूल्स है, न्यूटन्स रॉप्सन्स रूल्स है, तो उनमें कई बार इक्वेशंस आती है, तो इक्वेशंस को कैसे डिफाइन करें, तो इक्वेशंस को डिफाइन करने के लिए हैश डिफाइन की हेल्प ले, ले लेते हैं अपन। तो एक हैश डिफाइन करके एक सिंगल लाइन में इक्वेशंस हो जाएगी वो। तो यहाँ क्या है, यहाँ फंक्शंस जो बनाया ना मैंने, ये यूजर डिफाइन फंक्शंस बना दिया। एक प्राइम का है ना अलग से टास्क डिफाइन कर दी, ये Prime Number कैसे काम करता है, तो ये पूरा लॉजिक यहाँ दे दिया। इससे जस्ट प्रीवियस जो एक्सपेरिमेंट था वो इंडिविजुअल Prime Number को चेक करने का प्रोग्राम था, और ये वाला जो एक्सपेरिमेंट है इसमें एक गिवन नंबर से बिलो है ना सभी Prime Number चाहिए, तो एक सीरीज बनेगी पूरी Prime Number की, कि नेचुरल नंबर है ना कि पूरी Prime Number की सीरीज बनेगी। तो अपन का ये पूरा कंप्लीट हो गया। अब क्या करें, तो ये पूरा ये मेन यूनिट पहले है ना, मेन का बिगिन आएगा, मेन का क्लोज आएगा, और ये मेन का जब क्लोज हो जाएगा उसके जस्ट नीचे ना फिर ये इसका कमेंट्स, कमेंट सेक्शन हो गया, कमेंट हो गया, और ये फंक्शंस का हेडर लाइन हो गई, और इस फंक्शंस का ये पूरा लोकल डिक्लेरेशन हो गया, ये लोकल डिक्लेरेशन, और फिर ये पूरा है ना एग्जीक्यूशन हो गया फंक्शंस का। ये रिटर्न करेगा जब काम खत्म हो जाएगा फंक्शंस का पूरा, तो एक डेटा लेके जाएगा, या तो वन जाएगा या जीरो लेके जाएगा। तो ये जीरो और ये लेके कहाँ जाएगा, जब ये कॉलिंग हो रहा है, कॉलिंग कहाँ पे हो रहा है, या फ्लैग यहाँ पे कॉलिंग हो रहा है ये। तो इस फंक्शंस का कनेक्शन लिंक यहाँ पे है। तो ये कितनी बार आएगा, तो बार बार है ना अपन नई वैल्यू लेके आएंगे और इसमें आते जाएंगे, फिर ये रिटर्न होके यहाँ आता जाएगा। तो एक लिंक दे दिया इसका पूरा, और लिंक देने से पहले है ना ये ये डिटेल बताना ज़रूरी है।
ये, ये वाले फंक्शंस की। तो जब भी मैं फंक्शंस यूज करूँगा तो तीन इंपॉर्टेंट स्टेप्स हो जाती है यहाँ पे, एक तो प्रोटोटाइप की, एक कॉलिंग की। अगर मैं कॉलिंग नहीं करूँ तो फिर ये, ये इस ये कोड है ना ऐसे कैसे रखा रह जाएगा। तो इस कोड को अगर जब भी ज़रूरत पड़े, एक बार अगर डिफाइन कर दो, जब इसकी रिक्वायर्ड हो तो इसको कॉल कर लो। तो कॉल करने में ये वाला मैचिंग होनी चाहिए कि एक पैरामीटर का फंक्शन है, तो यहाँ पे भी एक ही पैरामीटर आएगा। अब ये इसको है ना सेव कर लेते हैं। सेव करने के लिए फाइल एफ टू, तो ये प्राइम नाम दे दिया मैंने इसका, prime number series, prime S नाम दे दिया, ओके कर दिया। अब क्या करें, कंपाइलेशन करो, अल्ट एफ नाइन, तो कंपाइलेशन करेंगे तो ये है ना सक्सेस है, कोई भी एरर नहीं है। फिर अपन क्या करेंगे, रन करेंगे कंट्रोल एफ नाइन, तो रन करेंगे तो ये है ना रीडिंग मांगेगा अपन से। अब क्या रीडिंग मांग रहा है तुम देख रहे हो। अब तुम कह दोगे यहाँ पे ना, अ, हंड्रेड तक के प्राइम नंबर प्रिंट कर दो। अब हंड्रेड तक के देखो तो ये all prime number less than hundred, two आ गया, थ्री आ गया, फाइव आ गया, सेवन आ गया, इलेवन आ गया, थर्टीन आ गया, सेवनटीन, ऐसे नाइन्टी सेवन। तो एक रीडिंग हो गई है। इसको आप नोट डाउन कर सकते हो। जब प्रैक्टिकल रिकॉर्ड में अपने इसको उतारेंगे तो ऐसे दो रीडिंग कम से कम लिखनी होती है अपन को। तो एक रीडिंग तो ये लिख लो। अब आगे क्या करें, ये पोस्ट किया हुआ है ना, तो ये अभी पोस्ट गेट सी एस से किया हुआ है, तो अपन है ना इसको फिर अगेन रन करना चाहेंगे तो एंटर की प्रेस करूँगा तो ये आउटपुट मोड से एडिट स्क्रीन में आ जाएगा। फिर एडिट स्क्रीन में आ गया। अब अपन देखेंगे दोबारा रन कराओ तो कंट्रोल एफ नाइन, कीबोर्ड में कंट्रोल की होती है, उसको होल्ड करते हुए एफ नाइन प्रेस करोगे। अब रीडिंग मान लो कि टू हंड्रेड तक चाहिए, तो ये टू हंड्रेड तक सभी प्राइम नंबर अपन ने यहाँ डिस्प्ले कर दिए। वन डबल नाइन भी प्राइम नंबर है ना, टू हंड्रेड से बिलो लेस, अपने क्वेश्चन यही कह रहा है अपना। तो अपने इस ऑल प्राइम नंबर्स को कैसे डिस्प्ले कर, कर पाएंगे अपन, तो ये अपन को है ना पूरा लॉजिक, ये एक्सप्लेनेशन अपना हो चुका। तो आज की क्लास को अपन यहीं पे एंड करेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पे क्लिक करें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। लाइक करें, शेयर करें। Thank you.